हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Shaheen Syed, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे डिलीशियस tandoori chicken biryani. इतनी टेस्टी थी ना ये, देखने में जितनी टेम्पटिंग लग रही है, खाने में यकीन मानिए बहुत टेस्टी है और इसको बनाना बहुत आसान है। ज़रूर ट्राई करिएगा। चलिए बनाते हैं chicken biryani. तो सबसे पहले चावल उबाल लेंगे। उसके लिए मैंने दो लीटर पानी उबाल लिया है। इसमें ऐड करेंगे ज़ीरा, लौंग, दालचीनी, काली मिर्च, हरी इलायची, काली इलायची और एक टुकड़ा जावित्री का। एक टेबलस्पून भरकर ऊपर तक आपने अच्छे से नमक ऐड करना है, क्योंकि चावल ड्रेन करने के बाद अक्सर चावल में नमक कम हो जाता है। एक टीस्पून ऑयल ऐड किया है, आप देसी घी ऐड कर सकते हैं। आधे छोटे नींबू का रस अच्छी तरह से निचोड़ कर ऐड करिए, इससे चावल के दाने खिले खिले और अलग अलग रहेंगे। और बस इसमें अभी मैंने चावल ऐड कर दिया है। चावल ऐड करने के बाद एक बार इसको मिला ले। इसमें तेज़ उबाला आ गया है तो मीडियम कर ले फ्लेम और पाँच से सात मिनट आपने कुक करना है। उसके बाद ये देखिए ग्रेन्स लॉन्ग हो गए, आप खाकर चेक कर सकते हैं, सेवेंटी परसेंट डन है। गैस का फ्लेम ऑफ कर ले और पानी पूरा ड्रेन करके इसको एक थाली पर बिछा ले। दूसरी तरफ एक पतीला गरम कर लेंगे, उसमें ऐड करेंगे तकरीबन आधा कप ऑयल। मैंने तो मस्टर्ड ऑयल यूज़ किया था, आप इसके जगह कोई भी रिफाइंड ऑयल ले सकते हैं। तीन मीडियम साइज़ का प्याज अच्छी तरह से फ्राई कर लेना आपने, इसका हम बिरिस्ता बना लेंगे। और जब ये ब्राउन हो जाए ना तो ऑयल ड्रेन करके प्याज को हम साइड में निकाल लेंगे। तो इसको थोड़ा सा हम स्प्रेड कर लेते हैं एक प्लेट के ऊपर, ताकि ये थोड़े से क्रिस्पी और छुट्टे हो जाएं। बस उसको मैंने साइड में रख दिया है। चिकन को मैरिनेट कर लेंगे। आधा किलो चिकन लिया है, इसमें एक टेबलस्पून अदरक लहसुन, एक टेबलस्पून कश्मीरी मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच ज़ीरा, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच चाट मसाला पाउडर लिया है, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच कसूरी मेथी और एक चम्मच भर के धनिया पाउडर। थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, एक छोटा चम्मच। आधे नींबू का रस निचोड़ कर ऐड कर लें। सौ ग्राम दही लिया था। फूड कलर ऑप्शनल है, अगर आपके पास अवेलेबल है तो ऐड करिए। और अच्छी तरह से मिक्स करना है इसको। कश्मीरी मिर्ची और फूड कलर से कलर अच्छा आएगा, क्योंकि हम ये tandoori chicken बना रहे हैं। बस ये मिक्स हो गया है, इसको हम आधा घंटा मैरिनेट कर लेंगे। आधे घंटे के बाद ये वही ऑयल है जिसमें मैंने प्याज फ्राई किया था, तो नीचे पूरा चिकन जो हमने मैरिनेट किया था ना, बस चिकन चिकन निकाल के बिछा दे, मैरिनेट ऐड नहीं करना है, क्योंकि हम चिकन को पहले फ्राई कर लेंगे, इसका पानी सुखा लेंगे। ये देखिए आप देख सकते हैं अच्छी तरह से कलर आने लगा है इसके ऊपर। तो फ्लेम हाई ही रखिएगा, हमको इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है। बीच बीच में चलाना मत भूलिएगा, नीचे मसाला अक्सर चिपक जाता है क्योंकि इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट होता है। तो इस तरह से आपने निकाल लेना है नीचे से मसाला, ताकि वो जले नहीं और उसका टेस्ट ख़राब नहीं हो। कुछ टाइम के बाद देखिए फ्राई हो गया अच्छे से, कलर उसको अच्छा आ गया है। तो जो बचा हुआ मैरिनेड है वो मैंने अभी ऐड कर दिया है। साथ साथ हम इसको एक बार पहले मिक्स कर लेते हैं और बाकी की चीज़ें भी सब कुछ हमने यहीं पर ऐड कर लेनी है। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले थोड़ी सी हरी मिर्चें ऐड करी हैं चीरा लगाकर, थोड़ा सा हरा धनिया और पुदीना बारीक चॉप करके, जो तला हुआ प्याज था उसमें से तीन चौथाई हिस्सा मैंने ऐड कर लिया है। दो छोटा साइज़ का टमाटर था, लाल अच्छा पका हुआ, उसको मैंने ग्राइंडिंग जार में ग्राइंड करके ऐड कर लिया है। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर ले।
इसको अच्छे से भून लेना है जब तक टमाटर का पानी पूरा ड्राई नहीं हो जाता है और ऐसे ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता है। जैसे जैसे ऑयल सेपरेट होगा तो मसाला पूरा ड्राई होने लगेगा, नीचे लगने लगेगा और चिकन को लिपटने लगेगा। ये देखिए पूरी तरह से ड्राई हो गया ये और चिकन को पूरा मसाला लिपट गया है, ऑयल पूरा सेपरेट हो गया है। अब हम इसमें तकरीबन एक छोटा ग्लास पानी ऐड कर लेंगे क्योंकि हमको नीचे ग्रेवी चाहिए, इसके ऊपर हम चावल दम करने वाले हैं। तो एक गिलास पानी ऐड करके अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और लो फ्लेम पे कवर करके दस मिनट छोड़ दिया था। तो दस मिनट के बाद ये देखिए आप देख सकते हैं ऑयल सेपरेट हो गया है, ग्रेवी अच्छी फॉर्म हो गई है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा ड्राई हो गया है तो थोड़ा पानी आप ऐड कर सकते हैं। अभी हम ऊपर से चावल का पानी भी ऐड करेंगे। लास्ट स्टेप है ये, इसमें कोयले की धुनी देनी है आपने, तो ग्रेवी तैयार हो जाएगी। कोयले की धुनी देने से इसको परफेक्ट एक तंदूर फ्लेवर आएगा because ये tandoori chicken biryani है। कवर करके गैस का फ्लेम ऑफ कर ले और दस मिनट हम इसको छोड़ देंगे। दस मिनट के बाद मैंने ये निकाल के साइड में रख दिया। ये देखिए ग्रेवी बिल्कुल तैयार हो गई है। तो ये तंदूरी चिकन ग्रेवी ऐसे ही खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है, लेकिन अब हम biryani बना रहे हैं तो थोड़ा सा बिरिस्ता, उसके ऊपर थोड़ा सा हरा धनिया पुदीना और फिर ये चावल जो सेवेंटी परसेंट हमने कुक किया था वो बिछा लेना है। ऊपर से हरा धनिया और पुदीना बारीक चॉप करके थोड़ा सा बिरिस्ता ऐड कर लिया है, तला हुआ प्याज, और ये है देसी घी, एक टेबल स्पून ऐड कर ले, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। पानी ऐड कर लिया है तकरीबन एक छोटा कप। अगर आपके पास चावल उबाला हुआ पानी है तो आप वही ऐड कर लें। थोड़ा सा फूड कलर ऐड कर लें और कवर करके हाई फ्लेम पे तीन से चार मिनट छोड़ दें। जब वो अच्छी तरह से वेसल गर्म हो जाए, उसमें से धुआं आने लगे तो धीमी आंच पर उसको दस से पंद्रह मिनट छोड़ दें। उसके बाद दस मिनट का रेस्टिंग टाइम देना है आपने गैस ऑफ करने के बाद। उसके बाद फिर खोलिएगा, एकदम तुरंत नहीं खोलना है। और ये देखिए आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया ये biryani बन के तैयार हो गई है, ना लगी है नीचे से, बहुत ही फ्लेवरफुल टेंडर सा चिकन है और खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो बस इसको सर्व कर लेते हैं। ये अक्सर जो प्याज होते हैं ना, सिरके वाले प्याज, उसके साथ ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो बस इसको आप सर्व करिए, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुई थी। आप किस मुल्क से मेरा वीडियो देखते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, आपके बारे में जानना मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो बस आज के लिए इतना काफ़ी है, फिर मिलूंगी एक और नई और ताज़ा रेसिपी के साथ। तब तक इजाज़त चाहती हूँ। Thank you so much for watching my video. Take good care. अल्लाह हाफिज़। बाय।